Hello and welcome my dear friend, this is me Kumar Pankaj और cracknow धमाका स्पेशल में आपका स्वागत है। बीपीएससी सड़सठवीं को फोकस करके हम ये धमाका सीरीज चला रहे हैं जिसका छठवां पार्ट है और बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक बिहार में कृषि को आज हम फोकस करेंगे। इकोनॉमिक सर्वे 2021-22 पर आधारित इसमें सारा डाटा रहेगा, यानी कि ये लेटेस्ट जो है वीडियो रहेगा। अब आगामी परीक्षा जब तक कोई अगला सर्वे नहीं आता सारे क्वेश्चन यहीं से आएंगे। और आपको पता है कि कृषि से संबंधित क्वेश्चन बहुत पूछे जाते हैं बिहार में, तो पूरा कवर करेंगे हम एग्रीकल्चर को, सारी चीज़ें इसमें ध्यान रखिएगा। धमाका के आपने पुराने पार्ट्स नहीं देखे हैं तो अभी चले जाइए प्लेलिस्ट में और ज़रूर देखिए, क्योंकि धमाका सड़सठवीं में ज़रूर धमाका करेगा। तो चलिए बिना किसी देरी के शुरू करते हैं। बिहार में कृषि, सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ जो आपको इसमें देखनी है, पांच कृषि कर्मण पुरस्कार। अब तक एग्रीकल्चर सेक्टर में बिहार को पांच बार कृषि कर्मण पुरस्कार मिल चुका है। ये छियासठवीं में क्वेश्चन पूछा भी जा चुका है कि कृषि कर्मण पुरस्कार जब उस समय मक्का और गेहूं के उत्पादन, चावल और मक्का के उत्पादन के लिए मिला था। तो ये ध्यान रखिएगा कि पांच कृषि कर्मण पुरस्कार अब तक बिहार को प्राप्त हो चुके हैं। ये एक एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन थी। अब हम शुरू करते हैं बिहार में कृषि के अन्य संबंधित महत्वपूर्ण डाटा। तो लगभग सत्तर परसेंट जनसंख्या जो है बिहार में कृषि पे आधारित है, यानी सत्तर परसेंट जो जनसंख्या है बिहार की वो कृषि कार्यों में संलग्न है। तो अगर पूछा जाए आपसे कि कितनी परसेंट जनसंख्या जो है बिहार की कृषि कार्यों में कार्यरत है, तो सत्तर प्रतिशत के लगभग जनसंख्या डिपेंडेंट है एग्रीकल्चर पे। कुल कृषि क्षेत्र चौंसठ पॉइंट छः लाख हेक्टेयर है बिहार में, ये क्वेश्चन पूछा जाता है, चौंसठ पॉइंट छः। सकल शस्य क्षेत्र बिहार में सेवेंटी टू पॉइंट नाइन सेवन है और शुद्ध बुआई क्षेत्र जो है वो पचास दशमलव सात सात लाख हेक्टेयर है। ठीक है, जो येलो किया हुआ है वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, उसको बिल्कुल नहीं छोड़ेंगे, सारा याद करने की कोशिश करेंगे वैसे तो, बट येलो वाले को तो आपको छोड़ना ही नहीं है। सकल सिंचित क्षेत्र की अगर बात की जाए बिहार में तो चौवन दशमलव तीन पाँच लाख हेक्टेयर सकल सिंचित क्षेत्र है। कुल कृषि क्षेत्र कितना है? चौंसठ पॉइंट छः लाख, चौंसठ पॉइंट छः लाख हेक्टेयर और सकल सिंचित क्षेत्र है बिहार में चौवन दशमलव तीन पाँच लाख हेक्टेयर। बिहार में सकल शस्य गहनता, very very most important point one forty four प्रतिशत, बहुत अच्छा क्वेश्चन है, स्टार लगा रहा हूं मैं इस पे। बिहार में सकल शस्य गहनता है एक सौ चौवालीस प्रतिशत, याद रखिएगा। अगर बात करें लघु और सीमांत जोत की, कि जोत का आकार क्या है बिहार में, तो लघु और सीमांत जोत सतानवे प्रतिशत के लगभग लघु और सीमांत जोत धारक किसान हैं बिहार में। तो तीन प्रतिशत पे जो है वो सीमांत जोत से ज़्यादा बड़े किसान हैं, यानी बड़े किसान की श्रेणी में आएंगे, बट लघु और सीमांत जोत का जो आकार है वो सतानवे प्रतिशत है। वेरी इंपॉर्टेंट डाटा, ध्यान रखिएगा। अगर कृषि जोतों का आकार आपसे पूछा जाए कि औसत आकार क्या है कृषि जोतों का, तो जीरो दशमलव तीन नौ हेक्टेयर है और एक हेक्टेयर तक जो है सीमांत किसान माने जाते हैं।
जिनके पास एक हेक्टेयर या उससे कम जमीन होती है वो आते हैं सीमांत किसान में। ये क्वेश्चन पूछा जा चुका है बीपी बिहार यूपी पीसीएस में, तो याद रखिएगा सतहत्तर प्रतिशत सीमांत किसान है और सीमांत किसान वो होते हैं जिनके पास एक हेक्टेयर से कम भूमि होती है, ठीक है। तो ये ध्यान रखना है आपको, बहुत इंपॉर्टेंट डाटा है ये सारा। आगे चलते हैं 2020-21 में कुल खाद्यान्न उत्पादन, वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट ये क्वेश्चन है यहाँ से। कुल खाद्यान्न उत्पादन 2020-21 में, क्योंकि ये इकोनॉमिक सर्वे 21-22 का है तो एक वर्ष पुराना डाटा इसमें दिया रहता है इकोनॉमिक सर्वे में और वहीं से क्वेश्चन भी आते हैं क्योंकि ये लेटेस्ट है। तो कुल खाद्यान्न उत्पादन 17.95 लाख टन है, वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट। कुल खाद्यान्न उत्पादन 17.95 लाख टन। जीएसडीपी में अगर कृषि की हिस्सेदारी की बात करें, यानी ग्रॉस स्टेट डोमेस्टिक प्रोडक्ट जो बिहार का है, उसमें कृषि की हिस्सेदारी अगर देखें हम तो 19.2 प्रतिशत है कृषि की हिस्सेदारी। अगर हम जीएसवीए में बात करें, यानी ग्रॉस स्टेट जो टोटल स्टेट का वैल्यू एडिशन है, ये वैल्यू एडिशन अलग होता है, स्टेट डोमेस्टिक प्रोडक्ट अलग होता है, तो जीएसवीए में कृषि का योगदान प्लस सहवर्ती क्षेत्रों का योगदान, यानी कृषि और सहवर्ती क्षेत्र को जोड़ दें तो 20 प्रतिशत के आसपास है ये, ये भी आप याद रख सकते हैं, ठीक है। जीएसडीपी में 19.2 और जीएसवीए में कृषि का और सहवर्ती क्षेत्रों का योगदान है 20 प्रतिशत, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं। अब जो हमने बात की आपसे कि टोटल जो जीएसवीए में हिस्सेदारी है या कृषि में हिस्सेदारी है 19.2 और 20 प्रतिशत, अगर हम इस 20 प्रतिशत को, जिसमें जीएसवीए के कृषि का योगदान और सहवर्ती क्षेत्र का योगदान 20 प्रतिशत है, इसको हम देखें कि किसका कितना है, तो कृषि का जो हिस्सेदारी है अड़सठ दशमलव सात प्रतिशत है और पशुधन की जो हिस्सेदारी है वो चौंतीस दशमलव सात प्रतिशत है। इसको कैसे समझेंगे, मान लीजिए कि टोटल कृषि और सहवर्ती क्षेत्रों की टोटल जो हिस्सेदारी है वो सौ प्रतिशत हम मान लें, तो उस सौ में से अड़सठ अड़तालीस पॉइंट सात प्रतिशत कृषि की है और चौंतीस दशमलव सात प्रतिशत हिस्सेदारी पशुधन की है, ठीक है। चलिए, अब मुझे उम्मीद है आप समझ गए होंगे मैं क्या कहना चाह रहा हूँ। अनाज उत्पादकता, उत्पादन हमने देख लिया अभी कुल खाद्यान्न का, अब हम देखेंगे अनाज उत्पादकता कितनी रही है प्रति हेक्टेयर बिहार में, तो दो नौ छः एक यानी दो हज़ार नौ सौ इकसठ किलोग्राम प्रति हेक्टेयर में जो अनाज की उत्पादकता यानी प्रोडक्टिविटी की बात हो रही है यहाँ पे, not production, उत्पादन की नहीं उत्पादकता की बात हो रही है, तो दो हज़ार नौ सौ इकसठ किलोग्राम प्रति हेक्टेयर जो है अनाज उत्पादकता है बिहार में। चावल उत्पादन की बात करें हम तो ये है सात हज़ार तीन सौ बानवे पॉइंट सात दो हज़ार टन, ठीक है। चावल उत्पादन कितना हुआ है, सात हज़ार तीन सौ बानवे पॉइंट सात दो हज़ार टन, जिसमें ग्रोथ हुई है नौ दशमलव छः प्रतिशत की, ठीक है। चावल उत्पादन में ग्रोथ कितनी हुई है लास्ट ईयर के कंपैरिजन में, नौ दशमलव छः प्रतिशत।
टोटल कितना हुआ है चावल उत्पादन? सात दशमलव सात तीन नौ दो पॉइंट सात दो हज़ार टन। और अगर हम बात करें उत्पादकता की कि चावल की उत्पाद जो उत्पादकता कितनी है, तो ये दो चार चार सात किलोग्राम प्रति हेक्टेयर है, ठीक है। जैसे हमने अनाज उत्पादकता देखी ऊपर दो हज़ार नौ सौ इकसठ किलोग्राम प्रति हेक्टेयर, ऐसे ही चावल की उत्पादकता है दो हज़ार चार सौ सैंतालीस किलोग्राम प्रति हेक्टेयर। इसको छोड़ भी सकते हैं, बट अगर आप देख लेंगे तो वहाँ अगर ऐसी कोई चीज़ आ गई तो आप कंफ्यूज नहीं होंगे कि ये क्या पूछ लिया। मक्के की उत्पादकता बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिएगा, पाँच हज़ार दो सौ उनतीस किलोग्राम प्रति हेक्टेयर है और इसमें ग्रोथ हुई है पाँच प्रतिशत की, ठीक है। तो ये काफ़ी ग्रोथ है, ध्यान रखना है। अब हम आ जाते हैं शीर्ष फल उत्पादन में। ये मैं एक वीडियो ऑलरेडी बना चुका हूँ कि कौन सा जो जिला है वहाँ पे कौन सा उत्पादन होता है, फल सब्जियों के उत्पादन पे वीडियो ऑलरेडी डाल चुका हूँ बिहार स्पेशल में, आप जाके देख सकते हैं प्लेलिस्ट में। बट मैं यहाँ बात करूंगा एक एक फल की जो कुछ क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। जैसे शीर्ष फल उत्पादन, केला का सबसे ज़्यादा उत्पादन फलों में हुआ है बिहार में, तो केला का उत्पादन कितना है? उन्नीस दशमलव आठ जीरो लाख टन, ठीक है। सबसे ज़्यादा किसी फल का उत्पादन हुआ तो वो केला है, जिसका उत्पादन है उन्नीस दशमलव आठ जीरो लाख टन। दूसरे नंबर पे आम है पंद्रह दशमलव पाँच जीरो लाख टन और तीसरे पे अमरूद है चार दशमलव तीन चार लाख टन। तो ये इंपॉर्टेंट यहाँ पे केला है जो सबसे ज़्यादा उत्पादन हुआ है। आम भी आप याद रख सकते हैं, केला आम अमरूद इजी है, याद करना चाहें कर लीजिए। अब कुछ अन्य फैक्ट्स देखेंगे जिसमें एग्रीकल्चर से जरूरी है देखना। तो बिहार में देश का नब्बे प्रतिशत मखाने का उत्पादन होता है, ये बहुत बार पूछा जाता है। तो सबसे ज़्यादा मखाना उत्पादन राज्य के तौर पे बिहार जाना जाता है और दरभंगा में मखाना अनुसंधान केंद्र भी है। तो ये ध्यान रखना, दरभंगा में मखाना अनुसंधान केंद्र है और मखाना उत्पादन में दरभंगा का शीर्ष स्थान है। बिहार में देश का नब्बे प्रतिशत मखाना उत्पादन होता है, very very most important fact. अब आ जाते हैं नीचे बागवानी को देख लेते हैं। तो बागवानी को बढ़ावा दिया जा रहा है, ये बात इकोनॉमिक सर्वे पे जोर तोड़ पे कही गई। और इकोनॉमिक सर्वे मैंने आपको बहुत अच्छे से पढ़ाया है, इकोनॉमिक सर्वे ट्रिक से भी मैंने पढ़ाया है ताकि आप छोड़ के ना जाएं। इकोनॉमिक सर्वे और बजट ट्रिक से पढ़ा दिया मैंने, वो देख लीजिए आप प्लेलिस्ट में जाके, क्योंकि क्वेश्चन आएंगे बजट और इकोनॉमिक सर्वे से। और ट्रिक से मैंने पहली बार ऐसा हुआ हिस्ट्री में, इतिहास में, कि यूट्यूब पे किसी ने बजट को भी ट्रिक से पढ़ा दिया हो, तो आप जाके देखिए अगर वो वीडियो नहीं देखा आपने तो। तो बागवानी को बढ़ावा देने के लिए तेईस जिलों में समेकित बागवानी मिशन चलाया जा रहा है बिहार में, और बागवानी को बढ़ावा देने के लिए पंद्रह जिलों में सीएम बागवानी योजना लागू की गई है। ध्यान रखिएगा, पंद्रह जिलों में सीएम बागवानी योजना और तेईस जिलों में समेकित बागवानी mission. Very very most important facts हैं ये, इनको आप छोड़ेंगे नहीं। चलिए अब आ जाते हैं गन्ना, जो है सर्वाधिक नकदी फसल है बिहार में। क्वेश्चन ऐसे पूछे जाते हैं कि सबसे ज़्यादा नकदी फसल कौन सी है, तो गन्ना है जो प्रथम पे है नग, फसल जो नकदी फसलों में गन्ना, ठीक है। सबसे ज़्यादा जो प्रोडक्शन होता है, उत्पादन गन्ने का होता है पश्चिमी चंपारण में, और दूसरे पे पूर्वी चंपारण है, तीसरे पे गोपालगंज है। और इन तीनों को अगर हम क्यूमुलेटिव मिला दें तो अठहत्तर प्रतिशत, अठहत्तर से भी ज़्यादा, अठहत्तर दशमलव एक प्रतिशत कुल गन्ने का उत्पादन ये तीन जिले मिलके करते हैं। लेकिन आपको सिर्फ एक याद रखना है, पश्चिमी चंपारण, ठीक है। बाकी याद करें तो वेल एंड गुड, बट पश्चिमी चंपारण गन्ना उत्पादन में सर्वाधिक शीर्ष पे रहता है, तो इसको तो भूलना ही नहीं है। चलिए अब नीचे थोड़ा सा चलते हैं, कृषि विभाग द्वारा देख लेते हैं। दो उत्कृष्टता केंद्र स्थापित किए गए हैं बिहार में, बहुत अच्छा क्वेश्चन है ये। और एक जो है चंडी में है, नालंदा जिले में पड़ता है, दूसरा देसरी में है जो वैशाली जिले में पड़ता है। और जो चंडी नालंदा में है वो सब्जी के लिए उत्कृष्टता केंद्र है, और जो देसरी वैशाली में है वो फलों के लिए उत्कृष्टता केंद्र है। तो कृषि विभाग द्वारा दो उत्कृष्टता केंद्र की स्थापना, एक चंडी नालंदा जो सब्जी के लिए और देसरी वैशाली जो है वो फलों के लिए है, ठीक है, याद रखेंगे। बिहान ऐप की मैं पहले बात कर चुका हूं, Bihar, Bihar horticulture agriculture nutrition app, आप इसको ध्यान रखेंगे। ये Bill and Melinda Gate Foundation के सहयोग से डेवलप किया गया है, मोबाइल ऐप है बिहान, जिसका एग्रीकल्चर सेक्टर में काफ़ी अच्छा उपयोग किया जा रहा है। तो बिहान ऐप किससे संबंधित है? एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट से है। अब हम नीचे एक चीज़ देखेंगे, मडुआ। मडुआ जिसको रागी भी बोलते हैं और मडुआ भी बोला जाता है, तो जिस भाषा में आप रूबरू हैं इस शब्द से उसको याद रखेंगे। वेल एंड गुड होगा अगर दोनों ही याद रखें, क्योंकि रागी पूछ लिया या मडुआ कुछ भी पूछ सकता है, तो दोनों याद रखिएगा। मडुआ और रागी जो है बिहार में इसका भी सर्वाधिक उत्पादन होता है, दरभंगा में इसका उत्पादन होता है, ठीक है। तो हमने दरभंगा में मखाना अनुसंधान केंद्र भी देखा और बिहार में सर्वाधिक उत्पादन रागी का दरभंगा करता है। तो ऐसे चीज़ों को आप रिलेट करके पढ़ेंगे तो मज़ा आ जाएगा आपको एकदम, ठीक है। चलिए, जूट जो है दूसरा नकदी फसल है, पहला हमने गन्ना देख लिया, जूट दूसरी नगद फसल है और पूर्णिया में सबसे ज़्यादा जो है जूट का जो है उत्पादन किया जाता है। और यहाँ पे जूट का जो केंद्र भी खोला गया पूर्णिया में, वो हम फैक्स में ऑलरेडी करंट अफेयर निचोड़ वीडियो में देख चुके हैं। दो घंटे में मैंने करंट अफेयर बिहार का कवर कराया है, प्लेलिस्ट में जाके देख लीजिए बिहार करंट अफेयर का निचोड़ वीडियो, उससे बाहर आपको करंट नहीं मिलेगा। तो जूट दूसरी नकदी फसल पूर्णिया में, ठीक है। अब हम कुछ बात करेंगे फलों की, किसका उत्पादन कहाँ होता है। हालांकि ये मैं वीडियो अलग से उत्पादन और उत्पादकता पे बना चुका हूँ, बट यहाँ पे भी थोड़ी सी बात कर लेते हैं, क्योंकि ये वीडियो आपको पूर्ण वीडियो देने की मैंने कोशिश की है कि एग्रीकल्चर से कोई क्वेश्चन आए तो यहाँ से ना छूटे। बट आपको अगर दूसरी तीसरी रैंक जाननी हो तो राज देश में, मैंने यहाँ पे बिहार की सिर्फ बात की है, देश में किसका कितना उत्पादन है तो आपको वो उत्पादन वाली वीडियो देखनी होगी, वो बिहार स्पेशल लिस्ट में पड़ी है ऑलरेडी। चलिए, तो आम का उत्पादन दरभंगा में सबसे ज़्यादा होता है, दूसरे नंबर पे समस्तीपुर है, छोड़ सकते हैं, बट दरभंगा याद रखना है, आम दरभंगा, तो दरभंगा में आम, ठीक है। लीची और केला में उत्पादन में मुजफ्फरपुर पहले पे है, शाही लीची को टैग मिला हुआ है, जीआई टैग मुजफ्फरपुर में, केला भी आप याद रखेंगे मुजफ्फरपुर, ठीक है।
अमरूद नालंदा में है और प्याज भी नालंदा में है, तो अमरूद और प्याज नालंदा में आप याद रखेंगे, गोभी वैशाली, ठीक है। तो ये आम दरभंगा, लीची केला मुजफ्फरपुर, अमरूद प्याज नालंदा और गोभी वैशाली, ये आप याद रखेंगे तो काम हो जाएगा। अब कुछ बात करते हैं दूसरे फैक्ट्स पे, क्योंकि कृषि और सहवर्ती क्षेत्र की मैं बात कर रहा था। तो मत्स्य उत्पादन में मधुबनी शीर्ष पे है बिहार में, सबसे ज़्यादा मत्स्य उत्पादन बिहार में अगर कहीं होता है तो मधुबनी में होता है, ठीक है, इंपॉर्टेंट है, याद रखेंगे। अब अगली बात होगी वर्मी कंपोस्ट की, इस पे बहुत ज़्यादा इस बार चर्चा हुई है इकोनॉमिक सर्वे में। तो वर्मी कंपोस्ट का व्यावसायिक उत्पादन पर अनुदान देने में बिहार प्रथम है, यानी वर्मी कंपोस्ट जो वर्म वर्म्स होते हैं उस कंपोस्ट को बनाने में बिहार ऐसा पहला राज्य है जिसने व्यावसायिक अनुदान भी दिया है। वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट फैक्ट्स है, याद रखना, क्वेश्चन आपको मिलेगा इस वीडियो से एक। बेगूसराय जो है वर्मी कंपोस्ट का जनक माना जाता है, तो बेगूसराय जिला है, ये आप ध्यान रखेंगे, ये वर्मी कंपोस्ट का जनक माना जाता है बिहार में। अब बिहार में कृषि रोड मैप अब तक जारी किए गए हैं, इससे क्वेश्चन आता है तो इसको भी हमने यहाँ रख दिया है। बिहार में तीसरा कृषि रोड मैप जो है जारी किया गया 2017 से 2022 के लिए, ये याद रखेंगे। आपसे पूछा जाए कि बिहार में तीसरा कृषि रोड मैप कब से कब तक है, तो 2017 से 22। अगर हम पहले की बात करें तो 2008 में जारी किया गया था और दूसरा 2012 में किया गया था। तो 2008 के बाद चार साल बाद 12 में, फिर चार साल बाद यानी 16 होता तो 17 से 22 में, ठीक है, पाँच साल के लिए ये आया, याद रहेगा आपको। बिहार में पहला कृषि कैबिनेट कब है, तो 2011, वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। बिहार में पहला कृषि कैबिनेट 2011। अब हम बिहार में कृषि जलवायु क्षेत्र देख लेते हैं, इससे भी कई बार क्वेश्चन पूछा जाता है। तो बिहार में कुल तीन कृषि जलवायु केंद्र हैं और हमने इसको बांटा भी हुआ है, यहाँ आप जोन देख सकते हैं। फिर रेन फॉल का एवरेज है यानी औसत वार्षिक वर्षा कितनी होती है, सॉइल यानी मिट्टी, और फिर डिस्ट्रिक्ट। तो उत्तर पश्चिम जोन को हम देखेंगे यानी नॉर्थ वेस्ट वाला जोन जो है, इसमें 104 से 145 सेंटीमीटर तक औसत वर्षा होती है और यहाँ पे बलुई दोमट मिट्टी जो है पाई जाती है और 13 डिस्ट्रिक्ट इसके अंदर आते हैं। यानी उत्तर पश्चिम जो जोन है बिहार का कृषि का जलवायु क्षेत्र, उसमें 13 डिस्ट्रिक्ट हैं और 104 से 145 सेंटीमीटर के बीच वर्षा होती है और मिट्टी यहाँ की बलुई दोमट प्रकार की मिट्टी है। उत्तर पूर्वी अगर जोन की हम बात करें, क्षेत्र की बात करें, तो इस उत्तर पूर्वी क्षेत्र में 120 से 170 सेंटीमीटर तक औसत वर्षा होती है। यहाँ पे दोमट और चिकनी मिट्टी पाई जाती है और टोटल डिस्ट्रिक्ट इसके अंदर आते हैं आठ। उसके बाद हम देखेंगे साउथ यानी दक्षिणी जोन, इसमें 99 से 130 सेंटीमीटर तक औसत वर्षा होती है। यहाँ पे मिट्टी मिलती है आपको दोमट और बलुई दोमट, वचकिनी दोमट, ठीक है, तीन टाइप की दोमट है, दोमट, बलुई दोमट और वचकिनी दोमट। और यहाँ पे टोटल जिले हैं सत्रह। तो हमने देखा उत्तर पश्चिम क्षेत्र जो जोन है उसमें तेरह डिस्ट्रिक्ट, उत्तर पूर्वी जोन में आठ डिस्ट्रिक्ट और दक्षिणी जोन में सत्रह डिस्ट्रिक्ट। तो सबसे ज़्यादा किस जोन में डिस्ट्रिक्ट है? सत्रह दक्षिणी जोन में है, ठीक है।
चलिए अब यहीं पे क्योंकि एग्रीकल्चर और सहवर्ती क्षेत्र की बात कर रहा था तो बिहार में पशुपालन को भी देख लेते हैं जल्दी से। बिहार पशुपालन से भी क्वेश्चंस आते हैं, फिर अगली वीडियो में मैं उद्योग आपको बता दूंगा, तो आपका इकोनॉमिक सर्वे का ये पार्ट भी पूरा हो जाएगा ऑलमोस्ट। तो बिहार पशुपालन ऑब्वियसली इकोनॉमिक सर्वे 2021-22 पर ही आधारित है। बिहार में अंतिम पशुधन गणना 2019 में की गई है, तो उसके आधार पर यहाँ डाटा दिया गया है। याद रखिएगा बिहार में अंतिम पशुधन गणना कब की गई, तो 2019 में। कुल पशुधन बिहार में कितना है, तीन सौ पैंसठ पॉइंट चार जीरो लाख, ठीक है। टोटल पशुधन तीन सौ पैंसठ पॉइंट चार जीरो लाख जो है पशु हैं कुल बिहार में। और ये कब की गणना है, तो 2019 की, यानी लेटेस्ट है। इसके बाद अभी कोई पशु गणना नहीं की गई है बिहार में। तो तीन सौ पैंसठ पॉइंट चार जीरो लाख में गाय और बैल का सर्वाधिक योगदान है, सबसे ज़्यादा गाय और बैल पाए जाते हैं, इकतालीस दशमलव दो प्रतिशत टोटल, ठीक है। उसके बाद बकरे और बकरियां हैं पैंतीस पॉइंट एक प्रतिशत, और भैंसें काफ़ी कम पाई जाती हैं बिहार में, दो पॉइंट एक प्रतिशत, ठीक है। तो ऑलमोस्ट ये अब आपको याद रहेगा, गाय और बैल सबसे ज़्यादा हैं। अब हम देख लेते हैं कुल दुग्ध उत्पादन, यानी दूध का उत्पादन 2020-21 में कितना हुआ बिहार में, तो एक सौ पंद्रह पॉइंट जीरो एक लाख टन कुल दुग्ध उत्पादन हुआ है बिहार में। ये इसमें ग्रोथ कितनी हुई है, तो सात दशमलव एक प्रतिशत की ग्रोथ है पिछले वित्तीय वर्ष की तुलना में। तो कुल दुग्ध उत्पादन एक सौ पंद्रह पॉइंट जीरो एक लाख टन और ग्रोथ हुई है सात दशमलव एक प्रतिशत की। अब देख लीजिए कि गाय से दूध उत्पादन में जिला कौन सा टॉप पे है, तो समस्तीपुर जो है गाय से दूध उत्पादन में शीर्ष पे है, दूसरे नंबर पे बेगूसराय है। बट आप एक याद रखेंगे तो काम हो जाएगा। भैंसों से दूध उत्पादन में मधुबनी है, भैंसों से मधुबनी और मत्स्य में भी मधुबनी है, तो याद रखेंगे आप। फिर आगे चलते हैं डेयरी उद्योग के प्रमुख केंद्र, तो बिहार में डेयरी उद्योग का प्रमुख केंद्र पटना है, उसके बाद बेगूसराय है, फिर मुजफ्फरपुर है। तो आप पटना भी याद रखेंगे तो काम हो जाएगा। डेयरी उद्योग के प्रमुख केंद्र पटना। एक बहुत अच्छा फैक्ट है कि कॉम्फेड जो कि ये दुग्ध उत्पादन चीज़ों को देखता है, कंट्रोल करता है, बॉडी है ये बिहार में, तो कॉम्फेड जो है ये दुग्ध बिक्री का डाटा इसने दिया 2020-21 में 15.22 लाख लीटर प्रतिदिन जो है दूध की बिक्री की गई कॉम्फेड के द्वारा। वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट और इंटरेस्टिंग फैक्ट है ये, कॉम्फेड द्वारा दूध की बिक्री 2020-21 में 15.22 लाख लीटर प्रतिदिन जो है दूध की बिक्री की गई, ठीक है। तो अब आ जाते हैं हम सर्वाधिक मछली उत्पादन में, ये हमने अभी देख लिया था, मधुबनी में है सर्वाधिक मछली उत्पादन, मधुबनी जिला करता है। प्रति व्यक्ति मछली उपलब्धता बिहार में कितनी है, तो सात पॉइंट सात किलोग्राम पर ईयर है, पर डे नहीं है, याद रखिएगा। तो प्रति व्यक्ति मछली उपलब्धता यानी एक व्यक्ति के लिए पूरे एक साल में बिहार में मछली की जो उपलब्धता होती है वो 7.7 किलोग्राम प्रति ईयर होती है। एक व्यक्ति 7 किलो से ज़्यादा मछली खा जाता है। ये मतलब एक प्रति व्यक्ति डाटा निकाला, ऐसा नहीं है कि हर आदमी उतना ही करते हैं, कुछ तो वेजिटेरियन भी होते हैं। तो राष्ट्रीय लेवल से ये कम है प्रति व्यक्ति मछली उपलब्धता बिहार में, जहां बिहार में 7.7 है, वहीं राष्ट्रीय स्तर पे ये 10 किलोग्राम प्रति ईयर है। तो इसको भी आप याद रख सकते हैं डाटा को, ये भी अच्छा है। अंतर्देशीय मत्स्य उत्पादन की अगर बात करें, क्योंकि अंतर्देशीय मत्स्य उत्पादन और दूसरी बात बिहार किसी जो है समुद्र के साथ भी सीमा साझा नहीं करता है, तो बिहार का फोर्थ स्थान है और पहले पे आंध्र प्रदेश है, इसलिए काफ़ी अच्छा फैक्ट है ये कि अंतर्देशीय मत्स्य उत्पादन में बिहार की चौथी रैंक है और आंध्र प्रदेश फर्स्ट पे है। यहीं आगे दिया हुआ है six point eight three lakh ton जो है कुल मत्स्य उत्पादन हुआ है 2020-21 में, ठीक है। बाकी दूध उत्पादन हमने पहले देख ही लिया था। तो मत्स्य उत्पादन में बिहार की फोर्थ रैंक, और अगर हम मत्स्य उत्पादन में टोटल देखें कितना मत्स्य उत्पादन हुआ है तो 6.83 लाख टन मछलियों का उत्पादन हुआ बिहार में, ठीक है। तो यहाँ ये कृषि जनगणना और उससे सहवर्ती क्षेत्र को हमने कवर कर दिया बहुत जल्दी से। वीडियो पसंद आया हो तो शेयर लाइक करना मत भूलिए, ठीक है। और वीडियो कैसा लगा जरूर मुझे कमेंट करके बताइएगा। कल या परसों में मैं उद्योग की वीडियो ले आऊँगा, क्योंकि जितना इंपॉर्टेंट टॉपिक है मैं सबको लगातार कवर करा रहा हूँ हर दिन 12 बजे। आप चैनल को सब्सक्राइब कर लो और 12 पीएम का वेट करा करो, क्योंकि धमाका होगा कुछ ऐसा जिसकी आवाज़ गूंजेगी आपके सेंटर हॉल में, ठीक है। और गोला भरते हुए आग उठेगी आपकी कॉपी में। इस धमाके का असर कुछ इस तरह होगा। तो thank you so much for watching Crack Now. All the best for your upcoming exam. Have a good day. जय हिंद।